नमस्कार रदाब दोस्तों टिंगर गराम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप Gmail का इस्तमाल तो करते ही होंगे और आप रोजाना किसी न किसी को mail भी भेजते होंगे लेकिन जब कभी आपको ज़्यादा लोगों को mail भेजना हो वो भी separate जैसे कि अगर आपको 50 या फिर 100 लोगों को अलग-अलग mail भेजना हो फिर ज़्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि आपको बार-बार matter को टाइप करना होता है email ID को टाइप करना होता है तब जाकर उन सबी लोगों को आप mail भेज पाते हैं जिससे कि आपका बहुत ही ज़्यादा time waste होता है या फिर दोस्तों अगर आपको किसी function पे बहुत सारे लोगों को mail से invite करना हो और वो भी separate तब तो और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे Gmail के एक बहुत ही useful feature mail merch के बारे में जिसकी मदद से आप 100 से भी ज़्यादा लोगों को एक साथ mail भेज सकते हैं वो भी separate कोई CC नहीं, कोई BCC नहीं सबको separate mail जाएगा तो ये जानने के लिए दोस्तों आप इस वीडियो को लाज तक देखते रहे और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो हमेशात ही तरह आप इस वीडियो को लाइक करना शेयर करना अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही नए नए टोपिक्स पे नए नए वीडियो से लिकार आता रहता हूँ तो आईए दोस्तों आज कुछ नहीं से दोस्तों यहां से अब आप इस वीडियो को थ्वार ध्यान से देखना ठीक है तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउसर में जीमेल को लोगिंग कर लेना है जीमेल लोगिंग करने के बाद आपको यहां भी यह भी चेक कर लेना है कि आपका जीमेल अपडेटेड होना चाहिए अगर आप अभी भी जीमेल का ओल्ड वर्जन यूज़ कर रहे हैं यहां पे आपको सबसे पहले subject type करना है उसके बाद matter type करना है यहां पे जोस्तों आपको वो matter type करना है जो आप mail में लिख करके सभी को भेजना चाहते हैं तो यहां पे मैं पहले subject और matter दोनों को type कर लिया है यह एक शादी का invidation है अब इसके जगे पे आपको कोई भी official matter भी हो सकता है यह बस मैंने आपको समझाने के लिए इस तरह से type किया है तो यहां पे दोस्तों आप mail मर्च करने से पहले आपको इस compose page पे एक काम और करना है आपनी यह जो matter type किया है इसके ऊपर यहां पे आपको एक code type करना है ताक आपको यहां पे एक code type करना है आपको अपने keyboard पे less than के symbol को दो बार type करना है फिर आपको यहां पे लिखना है name और greater than के symbol को दो बार type करना है यह हो गया सिर्फ name के लिए लेकिन अगर दोस्तों आप name के साथ surname भी add करना चाहते हैं जैसे कि name हो गया Rajesh और surname हो गया Kumar आप पूर यहां पे type करने के बार अब आप यहां website में देखिए जब draft पे click करेंगे तो यह matter यहां draft के अंदर आकर save हो गया है शादी समारा और निमंतरर के subject के नाम से अब आपको simple यहां पी यह draft आपका तयार हो गया जो आपको हर किसी को बेहना है simple आपको यहां से इसको बंद कर दे देने के बार से नया tab open करना है और यहां पे आपको type करना है Google Docs और यहां इसका website आपको यहां पे मिल जाएगा यहां पे आपको अपने browser में Google Docs को open कर लेना है यहां पर देखिए Google Docs open हो गया यहां पर आपको dog sheet slide forms यह सारे मिल जाएंगे जैसे आपको Microsoft Office के अंदर Word Excel PowerPoint मिलत है कि यह Google का है इसलिए यहां पर इसका नाम Docs, Sheet, Slide और Forms है आपको यहां उपर देखिए Docs के बगर में sheet दिखेगा आपको यहां sheet पे क्लिक करना है उसके बाद से आपको यहां option मिल जाएगा Go to Google Sheet आपको यहां Go to Google Sheet पे क्लिक करना है और यहां पर आपको एक blank sheet open कर लेन ब्लैंक शीट open करने के लिए यहां पर देखें प्लस का साइन मिल जाएगा ब्लैंक लिक्खा है आपको सिंपल इसके प्लिक करना है और यहां पर एक blank sheet open हो जाएगा शीट open हो जाने के वाद से दोस्तों अब आपको यहां उपर देखिए एक option मिलेगा add-ons का आपको यहां add करना है yeh another mail merge आप वियहां पे सिर्फ क्लिक हैंगे नीचे आपको मिल जाएगा उससे शीट पहला ही है Yet Another Mail Merge, Mail Merge for Gmail, आपको इस पे क्लिक करना है और उसके बाद से आपको इस Yet Another Mail Merge को इस अप्लिकेशन को अपने Google Sheet के अंदर इंस्टॉल कर लेना है उसके लिए आपको यहां इंस्टॉल पे क्लिक करना है continue पर click करना है उसके बाद आपको यहाँ पर अपने gmail id को select कर लेना है यहाँ पर दोस्तों आपको उस gmail id को select करना है जिसमें आपने draft को तयार किया है तो यहाँ पर आपको gmail id को select करना है फिर आपको दोस्तों यहाँ पर इस application को कुछ permissions देना है उसके लिए यहां पर देखे अलाव को बटन है सिंपल आपको यहां अलाव पर क्लिक करना है और यह application Google Sheet के अंदर install हो जाएगा यहां पर देखे इंस्टॉल हो गया install होने के बाद simple आपको यहां done पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर यह window open होगा इसको यह आपको close कर देना है इसको भी close कर देना है फिर यहां पर आप देखेंगे यह application install होने के बाद से यहां पर जो पहला column है इसके अंदर automatic आपको यहां पर email address लिखा हुआ दिखेगा अब आपको यहां पर क्या करना है पहले column पर यहां पर आपको right mouse क्लिक करना है फिर आपको यहां पर option मिलेगा insert one left इसके आपको क्लिक करना है और इसके left में यहां पर एक नया column add हो जाएगा अब यहां आपने किसलिए add किया है यह भी आप समझदो यहां पर दोस्तों हम डालेंगे नाम यह तो already email address के लिए है ही तो यहां पर दोस्तों आपको लिखना है name, space देना है और यहां पर आपको लिखना है फिर surname अगर दोस्तों आपने mail draft करते टाइम सिर्फ name लिखा है तो आप यहां भी सिर्फ name लिखेंगे अगर आपने draft में name के साथ surname भी लिखा है तो यहां पर भी आप surname लिखेंगे और दूसरा दिया आपको यहां पर ध्यान अगना है कि यह case sensitive है आपने mail draft करते टाइम जो code आपने डाला था उसमें जो capital है वो capital रहेगा यहां भी capital रहेगा उसमें जो small है यहां भी small रहेगा अगर miss match होगा फिर problem होगा तो आप यहां पर इस column के अंदर आपको पूरा name type करना है और इसके अंदर आपको पूरा email address जितने भी लोगों को आपको भेजना है वो सारा email address इस column में रहेगा तो यहां पर पहले वाले column में पहले हम नाम डाल रहते हैं तो यहां पर दोस्टों मेरे पास कुछ नाम और email address है यहां मेरे पास 5 है अब इसके देदर पे आपका 50, 100, 200, 400 भी हो सकता है लेकिन मेरे पास फिलाल अभी इत नहीं है तो यहां पर मैं नाम के column में वहां से copy करके इसको यहां पर paste कर देता हूँ नाम paste करने के बाद से अब यहां से देखिए मैं 5 email ID है इसको भी वहां से copy करके यहां पर लाग करके email address वाले section में यहां पर column में इसको मैं यहां से paste कर दिया फिर आपको यहाँ पे इसको adjust कर लेना है इतना करने के बाद आपको वापस यहाँ add-ons पे click करना है अब यहाँ पे आपको यह application मिलेगा yet another mail merge इस पे आना है और यहाँ देखिए आपको option मिलेगा start mail merge इस पे आपको click कर देना है और यहाँ पे आप नीचे दिखेंगे working लिखा हुआ है और यहाँ पे यह loading start हो जाएगा उसका बार से दोस्तों आपको यहाँ पे personal plan कुछ लिखा हुआ दिखेगा यह जब आप इस पे click करने हैं तो यहाँ पे यह एक नया time में open होगा और यहाँ पे दोस्तों अगर आप yearly $20 पे करते हैं तो आप रोजाना 400 mail बेश सकते हैं और यहाँ पे देखे अगर आप $40 पे करते हैं तो आप रोजाना 1500 लोगों को mail बेश सकते हैं लेकिन अभी हमें इसकी जरूरत नहीं है तो इसको बंद कर देना है यहाँ पे देखे continue का option है आपको यहाँ continue पे click करना है आप इस page पे आ जाएंगे यहाँ पे sender name के अंदर आपको यहाँ पे पहले नाम डाल देना है मैंने यहाँ पे technical gram नाम डाला हुआ है उसका बाद option है email template आपको यहाँ radio बटन पे click करना है और यहाँ पे देखे आपने mail draft किया था अपने email gmail ID में और जो subject था वो आपको यहाँ पे वो draft mail आपको मिल जाएगा simple आपको इससे यहाँ select करना है और उसका बाद यहाँ पे देखे तीन option मिलेगा receive a test mail आप एक mail बेज़ करके test भी कर सकते हैं दूसरा है schedule अगर आप इसको schedule करना चाहते हैं किसी specific time पे आप भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसकी scheduling भी कर सकते हैं और यहाँ पे तीसरा option है send 5 mails तो हमें इस mail को अभी दुरंत भेजना है simple आपको यहाँ send 5 mails पे click कर देना है उसके बाद यहाँ पे यह mail जाना शुरू हो जाएगा तो यह सारा mail चला गया अब आपको simple यहाँ पे close पे click करना है जैसे यह mail सरा चला जाएगा यहाँ पे देखिए एक नया column add हो जाएगा merge status के नाम से और side में दोस्तों आपको यहाँ पे track report भी मिलेगा जितने लोगों को mail मैंने वेजा है वो जैसे ही open करेंगे यहाँ पे आपको tracking report से पदा चल जाएगा किस किस में आपके mail को open करके देखा है तो यहाँ पे देखिए मैंने इस browser में यहाँ पे मैंने already open करके रखा है तो यहाँ पे देखिए आपको subject के नाम से देख जाएगा शादी समारो निमंतर मैं इसको click करता हूँ और यहाँ से इस mail को मैं open करके एक बार पढ़ लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए इसी नाम से आया है आलम A के नाम से और यहाँ पे इसको मैंने पढ़ लिया यह पढ़ने का बार से google sheet पे आता हूँ तो देखिए इस email आईडी ने यहाँ पे इसका status दिया हुआ है email open और यह आप यहाँ से भी देख सकते हैं वैसे यहाँ पे एक और email आईडी मैंने login करके रखा हुआ है इस email आईडी पे भी दोस्तों यह mail आ गया है यहाँ पे देखिए साधी समार और नीमंतरन इसको भी मैं यहाँ से open कर लेता हूँ अब यहाँ पे दिखिए इंतखाव आलम किस नेम से आया हो सबके नेम से अलग अलग जाएगा यह email भी मैंने चेक कर लिया वापस आते हैं गूगल चीप पे अब यहाँ पे दिखिए यह भी यहाँ पे status दिखा रहा है email open वैसे जितने लोग mail को open करके देखते जाएंगे यहाँ पे आप track report में देख सकते हैं कि कितने लोगों ने उस mail को open करके देखा है दोस्तों अमीद है आपको यह video जरूर पसंद आया होगा अगर यह video आपको पसंद आया है आप इसको like करिए इसको जाड़ा जादा share करिए अगर यह video आप facebook पे देख रहे हैं आप मेरे facebook page को like और share करिए अगर youtube पे देख रहे हैं और अभी तक आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो please इसको subscribe करिए और साथ में bell icon को जरूर दबाईए ताकि मेरे हर नया आने वाले video का notification आपको असानी से मिलता रहे